आप सभी का हमारी यूटूब चैनल लिगू निर्मार सीनियर सेकेंडरी स्कूल पे स्वागत है आज हम क्लास एट के हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे जिसका पहला चेप्टर है वियर वेन हाव देखिए सब्सके पहले आपने इसके पहले पढ़ा होगा 6-7 में कि हमारी यह हिस्ट्री थी वो तीन पार्थ में डिवाइट थी अंसियांट, मेर्डेवल और मॉडर्ण तो आपने 6-7 में चैनल पढ़ा ओगा 7-7 में मॉडर्ण पढ़ा होगा और 8 में आप पढ़ेंगे मॉडर्ण modern period after 17th century modern period जो हमारे start होता है वो 17 सताबदी के बाद से start होता है जैसे कि the period of history from 18th century to present time वह इतिहास का वह काल जो 18 सताबदी से शुरू होकर present में यानि बरतमान में चल ला हमारे क्या थालाएगा modern history कहलाएगा अब देखिए modern history में को एक तरह से define दरते हैं मुगल्स emperor जो और अंगेब था जब वो मर गया तो उसके बाद से modern period है उसको मानना सुरू कर देते हैं जितने भी हमारे historian है जो history लिखते हैं इतिहास कार है वो क्या करते हैं और अंगेब की मृत्युक के बाद से modern काल को मानना इस्टार्ट करते हैं अब देखिए कैसे हमें इसके बारे में कहां से इसके बारे में जानकारी मिलती है सोर्स information modern period यानि कौन-कौन से उस्टार्ट हैं जिससे हमें modern period के बारे में जानकारी मिलती है पहला है literary source और दूसरा archaeological source पहला क्या है literary यानि साहितिक archaeological यानि हमें जो buildings भावन बनाएं उससे जो हमें स्टार्ट मिलते हैं यह पहले हम पढ़ें literary source में पहला है books उस time 18th century में बहुत सारे अच्छे writers थे जिन्होंने लिखा जैसे कि मुंसी प्रेम चन्द है आपके रभिनार टेगोर हैं यह लोग क्या कि उस time के सबसे फेमस राइटर थे इन्होंने अपनी books में बहुत सारी जानकारी लिखा है किसके modern period टाइम में तो हमें उनके books से भी जानकारी मिलते हैं newspaper देखिए बंगाल गिजट नाम का एक newspaper चलता था 18th century का सबसे फेबस और सबसे पुराना जो निउस पेपर था बंगाल गिजट तो उस लिखने नाम बना है जैसे कि जानकारी कठथि करतें तो स्टार्ट हुआ जैसे कि जन संख्या जनकड़ना के जो सबसे पहले सुरुआत हुई थी वह 1871 1871 सन में स्टार्ट हुआ था इस टाइम जो उस समय के जो ब्रिटिस रूर से उन्हों बहारत की जन संख्या एक जctarक्ट कितनी है टोटल कितनी है उसको उन्होंने सर्वे कराये तो इससे हमें उस टाइम के बारें जनकारी मिलती है और लॉजिकल सूर्स में विल्दिंग से जो समय बिल्दिंग्स बनी उसके बारें से उन्होंने इस समय होना कोई सट्रॉंस फोटोग्राप्स और पैंटिंग बीए कोई समय जो शिक्के चलने लगे हमारे किसके चलने लगे हुए कौई स्टील के चलने लगे सोने चांदी की चलती थी तो बहुत सारे उस प्राब्लम होती है तो आज के फर्स चेप्टर में आपका बस इतना ही है और अगर इसमें आपको कोई प्राब्लम होती है तो आप हमें नीचे दिये के कमेंट बाक्स में कमेंट करें और वाट्षब ग्रूप में भी आप मेसेज कर सकते हैं आपके सवालों को पूर्ण समधान के जागा थैंक यूँ